नमस्कार दोस्तों, क्या आपको पता है कि वो कौन सी तस्वीर है जो विश्व के सबसे ज़्यादा लोगों ने आज तक देखी है? अगर इसका जवाब आपको नहीं पता है तो ये वीडियो आपके लिए है, बने रहिए। अभी आपने जो तस्वीर देखा, ये पिक्चर हम सब ने देखी है, सबने। windows xp के जो ऑफिशियल डेस्कटॉप wallpaper है यहाँ पर, और आपको शायद लग रहा है कि ये तो कोई कंप्यूटर जनरेटेड पिक्चर है और ये कोई रियल पिक्चर नहीं है। अगर आपको ये लगता है तो आप गलत है। तो क्या है इस तस्वीर के पीछे का हिस्ट्री, वो आज जानेंगे। इस फोटो को जिसने लिया था उनका नाम है Charles-O Rear. ये बात है जनवरी 1996 की। Charles-O Rear अपने गर्लफ्रेंड डैफनी अरविंद से हर फ्राइडे को मिलने जाते थे। ऐसे ही जनवरी 1996 के एक फ्राइडे को वो अपने गर्लफ्रेंड से मिलने जा रहे थे। वो सोनामा हाईवे पकड़ के नापा वैली से जा रहे थे और नापा और सोनामा के बीच में कई जगह पे उनको एक व्यू मिला, उनको बहुत अच्छे लगे। वो रास्ते के साइड में अपने गाड़ी को रोका और गाड़ी से अपने ट्राइपॉड को निकाला और उनके पास तब मामिया की RZ67 की मॉडल की कैमरे थी। वो अपने कैमरे को ट्राइपॉड में सेट किया। उनको Fujifilm का Velvia का जो फिल्म रोल तब आता था, तब उस फिल्म को उन्होंने यूज़ किया था। Velvia उस वक्त बहुत एक फेमस था फिल्म के कलर सेचुरेशन के लिए, क्योंकि 1996 में डिजिटल फोटोग्राफी उतना फेमस नहीं था और वहाँ पे सब फोटोग्राफी फिल्म रोल से होता था और Velvia का Fujifilm का जो ये रोल है वो कलर सेचुरेशन के लिए बहुत ही फेमस था और इस फिल्म का उन्होंने इस्तेमाल किया था इस फोटो में। और वहाँ पर उन्होंने चार फ़ोटो लिए थे और इन चारों में से एक फ़ोटो को उनको बहुत पसंद आए और इस फ़ोटो को उनको नाम दिया ब्यूकॉलिक ग्रीन हिल्स। और इस ब्यूकॉलिक ग्रीन हिल फ़ोटो को वेस्ट लाइट कंपनी में उनको दिया था as a stock image. Stock image क्या होता है? अगर आप किसी भी स्टॉक इमेज कंपनी को अपना फ़ोटो अगर आप देते हैं तो अगर किसी को वो फ़ोटो अच्छा लगा तो वो वो फ़ोटो खरीद सकते हैं और उसके लिए आपको एक रॉयल्टी मिलेगा। तो ऐसे ही एक कंपनी था वेस्ट लाइट, वहाँ पर उन्होंने इस फ़ोटो को दिया था। फिर बाद में फिफ्थ मई 1998 को कॉर्बिस ने वेस्ट लाइट को खरीद लिया और कॉर्बिस के जो मालिक थे वो थे बिल गेट्स। अब हुआ क्या, 2000 में जब माइक्रोसॉफ्ट windows xp लॉन्च करने के लिए सोच रहे थे तब उनके ऑफिशियल डेस्कटॉप wallpaper के लिए उनको एक फ़ोटो की ज़रूरत थी और वो कॉर्बिस के जो स्टॉक फ़ोटोज़ थे उनमें से फ़ोटोज़ चूज़ करने लगे और ये जो ब्यूकॉलिक ग्रीन हिल्स नाम का जो फ़ोटो थे उनको बहुत पसंद आए। तब कॉर्बिस से उन, उन्होंने Charles-O Rear से कांटेक्ट किया और उनसे इस फ़ोटो की कॉपीराइट उन्होंने खरीद ली।
अब माइक्रोसॉफ्ट ने जब कॉर्बिस से ब्यूकॉलिक ग्रीन हिल्स की तस्वीर को लिया था, तब उन्होंने उनका नाम चेंज कर दिया Bliss, और यही Bliss सबसे फेमस, सबसे देखी गई फ़ोटो में से एक बन गया। बहुत सारे लोगों का मानना यह है कि इस फ़ोटो को डिजिटली मॉडिफाई किया गया है, पर ये जो फ़ोटो जिसने लिया था Charles O'Rear ने, उनका मानना ये है कि ये बिल्कुल ही अनएडिटेड पिक्चर है। सिर्फ यहाँ पे यूज़ किया गया था Velvia film रोल, जो कि कलर सैचुरेशन के लिए फेमस था, और कुछ भी एडिटिंग इसमें नहीं की गई थी। हाँ, हालांकि माइक्रोसॉफ्ट ने कॉर्बिस से जब ये स्टॉक फ़ोटो लिया था उसको थोड़ा सा क्रॉप किया था, पर ये एक बिल्कुल ही अनएडिटेड पिक्चर है और रियल पिक्चर है जिसको Charles O'Rear ने 1996 की जनवरी में लिया था और 2001 में, मतलब उसके पाँच साल बाद इसको ऑफिशियल wallpaper के तौर से यूज़ किया गया था और ये आज तक की सबसे ज़्यादा देखी गई फ़ोटो है, mostviewedpicture in this world. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अगर आपको लगता है कि ये इन्फॉर्मेशन आपको नहीं पता था तो इस वीडियो को आप शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए मैं मिलता हूँ किसी दूसरे वीडियो पे, तब तक के लिए बाय बाय।